दोस्तों आज बात करेंगे कल के STOCK MARKET की। निफ्टी की एक्सपायरी है, बैंक निफ्टी के एक्सपायरी पे ब्लास्ट की उम्मीद थी बट ब्लास्ट हुआ ही नहीं, आखिरी तक वेट किया गया, नहीं हुआ। और अगर आप देखेंगे तो प्रीमियम मेल्ट हो गए उनके भी जो कॉल साइड पे बैठे थे, और प्रीमियम मेल्ट हो गए उनके भी जो पुट साइड पर बैठे थे। तो जब STOCK MARKET पे मोमेंटम नहीं आता है, ये सबसे खराब बात होती है एक ऑप्शन ट्रेडर के लिए। तो बी प्रिपेयर्ड फॉर it, या तो कल परसों दो से तीन दिनों के अंदर देखिएगा जो भी अब मोमेंटम आएगा, जब भी STOCK MARKET में जो मोमेंटम आएगा वो बड़ा मोमेंटम आएगा। अब देखते हैं कल परसों में आता है कि नहीं आता है, लेकिन you have to be prepared, क्योंकि मार्केट साइडवेज होने के बाद एक बड़ा ब्रेकडाउन, ब्रेकअप या ब्रेकडाउन देता है। तो ये आपके लिए, आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है कि कोई बड़ा मोमेंटम तो आने वाला है, जस्ट ये वेट करना है कि किस दिन आने वाला है। तो हेज करके चलेंगे तो वेल एंड गुड है। और अगर आप देखेंगे तो बॉन्ड मार्केट अभी भी आप, आपको देखने को मिल रहा है, चाहे वो टेन ईयर का हो, थर्टी ईयर का हो या टू ईयर का हो। तो आप देख सकते हो यहाँ पे आपको अप ट्रेंड देखने को मिल रहा है बॉन्ड मार्केट में। इसके अलावा देखेंगे यूरो जोन में जाके तो यूरो जोन में जर्मनी का डेढ़ परसेंट, फ्रांस का पौने एक परसेंट और यूके का डेढ़ परसेंट यहाँ पे। और देखिएगा जितने भी यूरो नेशन से रिलेटेड कंट्रीज हैं वहां पे अगर आप देखेंगे तो बॉन्ड मार्केट अप है। तो बॉन्ड मार्केट कंटिन्यूअसली अप है, जो कि देखिएगा STOCK MARKET के लिए अच्छी बात नहीं होती है। STOCK MARKET कंटिन्यूअसली क्या है, साइडवेज है। तो STOCK MARKET को नया मोमेंटम चाहिए। स्ट्रेच होके देखिएगा पच्चीस तीन सौ से आ चुके हो छब्बीस हजार पे, तो आपको पता है कि कहीं ना कहीं तो रोकथाम होती है, एक एडजस्टमेंट तो देखिएगा STOCK MARKET चाह रहा है, तो वो आपको जल्दी देखने को मिलेगा। और अगर आप देखेंगे तो आज सिल्वर के प्राइसेस में, कॉपर यानी कि, अ, मेटल के प्राइसेस में कमी आई है, क्रूड ऑयल के प्राइसेस में, ब्रेंट ऑयल के प्राइसेस में भी कमी आई है। और डेटा बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जीडीपी का डेटा कल आना है और बैंक ऑफ जापान के मिनट्स आने हैं। तो आपको पता है कि इंपैक्ट कल से आना शुरू होगा। कल से कुछ ऐसे पर्टिकुलर देखिएगा न्यूज़ और डेटा देखने को मिलेंगे मार्केट पे जो STOCK MARKET को किसी एक डायरेक्शन की तरफ पुश करेंगे, whether it is up trend और डाउन ट्रेंड। लेकिन प्रोबेबिलिटी यही रखिए कि आप नीचे की तरफ थोड़ा खिसको ताकि एक एडजस्टमेंट आ जाएगा, तो आप बेखौफ होके आगे की तरफ पोजीशन बना सकते हो। क्योंकि कॉल राइटिंग बहुत दबा के हो रही है, इसका देखिएगा आप देख सकते हो कॉल राइटिंग बैंक निफ्टी में भी दबा के हो रही है और निफ्टी में भी दबा के हो रही है। और कुछ अदर जो एशियन मार्केट है वो भी अच्छे परफॉर्म नहीं कर रहे हैं। वेदर देखिएगा हैंगसेंग हो चाहे निक्केई हो, आप देख सकते हो उनमें कोई अच्छी चाल देखने को नहीं मिल रही, कोई बड़ी चाल देखने को नहीं मिल रही है। और अगर आप देखेंगे तो पूरी तरीके से इस तरीके का मार्केट भी रहना कि आप ऊपर टिके तो हुए हो लेकिन फायदा किसी को भी नहीं हो रहा, चाहे वो कॉल बायर हो चाहे वो पुट बायर हो।
तो वो भी एक चीज़ इंपैक्ट कर रही है। अब बात करते हैं कि हम मोमेंटम कहाँ से पा सकते हैं। तो मोमेंटम के लिए हम दो तीन स्टॉक देखते हैं या फिर दो तीन इंडिकेटर देखते हैं। तो क्या आपको रिलायंस इंडस्ट्री में कोई मोमेंटम देखने को मिल रहा है? तो यूके लंदन में अगर आप देखेंगे तो रिलायंस इंडस्ट्री का जीडीआर अभी ट्रेड हो रहा है, यहाँ पे कोई बड़ा मोमेंटम नहीं है। अगर यहाँ से एक दो परसेंट का मोमेंटम मिले तो छब्बीस दो सौ का लेवल देखने को मिल जाए, ब्रेकआउट के बाद छब्बीस डेढ़ सौ का लेवल देखने को मिल जाए। बट रिलायंस इंडस्ट्री अभी कोई बड़ा मोमेंटम नहीं दे रहा। जब तक रिलायंस पुश नहीं करेगा निफ्टी को तब तक निफ्टी छब्बीस दो सौ की तरफ नहीं बढ़ सकता। तो वो एक पर्टिकुलर अभी भी देखिएगा क्वेश्चन मार्क बना हुआ है। फिर अगर आप देखेंगे क्या H D F C bank, bank Nifty को निफ्टी को धकेल रहा है या फिर डेढ़ दो परसेंट की तेजी आ रही है, तो वो एक कोई एक ऐसा सिम्टम बन जाए कि STOCK MARKET में मोमेंटम आ जाए, निफ्टी बैंक चला जाए चौवन पाँच सौ के आसपास, चौवन पाँच सौ साठ के आसपास, तो वो निफ्टी को मोमेंटम आ जाए, तो वो भी अभी देखने को नहीं मिल रहा है। यानी दोनों जो भी ट्रेड हो रहे हैं स्टॉक, जो बड़े स्टॉक हैं जिनका वेटेज फर्स्ट नंबर और सेकंड नंबर पे है, वो भी कोई बड़ा मोमेंटम नहीं दे रहे हैं। तो इसीलिए आपको ऊपर के लेवल पे बहुत ही अलर्ट रहना है। फिर बात करते हैं डॉलर इंडेक्स, तो डॉलर इंडेक्स से भी देखिएगा कोई बड़ी उम्मीद नहीं है कि डॉलर इंडेक्स में बड़ा जंप आ गया और बहुत क्रेज है STOCK MARKET में, मंदी के जो आसार थे वो चले जा चुके हैं, ऐसा भी नहीं है। डॉलर अभी भी डाउन है, सौ डॉलर के आसपास खिसक रहा है, जबकि जंबो रेट कट हुआ है। तो दीज आर द देखिएगा वेरी इंपॉर्टेंट इवेंट्स जो STOCK MARKET को अगले दो से चार दिनों में इंपैक्ट करेंगे। तो मेरे लिए देखिएगा छब्बीस पचहत्तर अभी रेजिस्टेंस है, और नीचे की तरफ देखिएगा अगर मार्केट खिसकता है तो पहला है पच्चीस नौ सौ चालीस, दूसरा टारगेट होगा पच्चीस आठ सौ अस्सी, और इसके नीचे अगर क्लोजिंग मिल जाती है तो बड़े मूव्स आएंगे निफ्टी में। और निफ्टी बैंक में अगर बात करेंगे तो इसका दो सौ अस्सी, चौवन दो सौ अस्सी ये देखिएगा आपका रेजिस्टेंस देखने को मिलेगा, और इसके नीचे रहता है अगर चौवन हज़ार के नीचे रहता है, चौवन हज़ार के नीचे मार्केट देखने को मिलता है तो पहला टारगेट आपका देखने को मिलेगा तिरपन सात सौ सत्तर, और ये टूटता है इसके नीचे की क्लोजिंग होती है तो निफ्टी बहुत तेजी से खिसक के तिरपन तीन सौ पचास के आसपास भी आ सकता है। तो ये चीज आपको फोकस करनी है। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलेगा। Thank you so much.